हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम बैंकाब बड़ोदा के ब्रो सेविंग्स अकाौन्ज को compare करेंगे बैंकाब बड़ोदा के light savings अकाौन्ज के साथ में कि इसके कौन कौन से benefits होते हैं और कौन कोन से आप लोग को hidden charges देने होते हैं इसके अलामा दोस्तो हम ये भी देखेंगे इस वीडियो में कि क्या आप लोग को बैंक का बढ़ोदा में अपना एक savings accounts open करवाना चाहिए या फिर नहीं open करवाना चाहिए तो दोस्तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किम्मत करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे ऐसे नौलेस्फुल वीडियो मिले सबसे पहले तो चलिए इसी के साथ में वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो जानकारी के लिए हम आप लोग को बता दें कि बैंक का बढ़ोदा गौर्निंट सेक्टर का बैंक है इसके अलामा दोस्तो अगर हम पैसे सुरक्षित होने की बात करें तो बैंक का बढ़ोदा ही नहीं बलकि इंडिया में जितने भी बैंक होते हैं सभी के सभी बैंग DICGC से एंसे और होते हैं DICGC का पूरा नाम है Deposit Insurance Credit Guarantee Corporation जो कि RBI की एक सबस्री बाड़ी है जिसके अंतरगत हर बैंग के हर कस्टमर को 5 लाग रुपए तक का एंसूरेंस बिलकुल फ्री में प्रोवाइट किया जाता है दोस्तों अगर आप बैंग का प्रोवदा में कोई भी सेविंस अकाउंट या फिर करेंट अकाउंट ओपन करवा लेते हो और बैंग का प्रोवदा अपने लाइफ में कभी भी डूप जाता है तो ऐसे केसिस में आप लोग का 5 लाग रुपए तक का एंवाउन बिलकुल आसा को ले करके कांटो वर्सी अभी भी चल रहा है अभी भी RBI का इस पर कोई भी अपडेट नहीं है तो B.O.B. वर्ड अप्लिकेशन के ओपर मैं कुछ बात नहीं कर पाऊंगा इस वीडियो में इसके अलामत दोस्तों अगर आप बैंक का प्रोवदा में लाइट सेविंस अका 10 years से अपना अकाउंट open करा सकते हैं हाला कि जब आप 10 years से अपना सेविंस अकाउंट open करवाते हैं तो ऐसे क्रिशन में वो एकाउंट पूरी तरह से minor के category में होता है और उसको parents maintain करते हैं वहीं पर दोस्तों अगर हम B.O.B. bro savings accounts की बात करें तो B.O.B. bro savings accounts को open करवाने के लि बात करें अगर हम documents की तो आप यहाँ पर आधार card, water ID card, driving license इसके साथ साथ आप कोई भी legal documents दे करके अपना savings accounts open करा सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम rate of interest को discuss करें तो आप bank का ब्लौदा में कोई भी savings accounts open करवाते हो bank का ब्लौदा आप लोग को 2.75% परेनम का rate of interest offer करत आते हो तो ऐसे किसिस में bank का ब्लौदा 6.85% परेनम का rate of interest offer करता है और अगर आप senior citizen के category में आते हैं तो ऐसे किसिस में bank का ब्लौदा 7.35% परेनम का rate of interest offer करता है दोस्तों यह rate of interest मैं जिस टाइम पर वीडियो सूट कर रहा हूँ उस टाइम का है interest rate कम जादा होता रहता है त कुछ टाइम पर interest rate बढ़ गया हो या फिर कम हो गया हो तो हम यहाँ पर कुछ कह नहीं सकते हैं दोस्तों अगर हम minimum balance को distance करें तो यहाँ पर इन दोनों ही account में no minimum balance requirement होता है हाला कि bank आप रौदा में ने B.O.B. light savings accounts के उपर यह clear किया है कि अगर आप B.O.B. light savings accounts में एक भी minimum balance maintain करते हो तो ऐसे केसिस में आप लोगो annual charges बिल्कुल free में provide के जाएगा debit card के उपर आपको कोई भी charges नहीं देना होगा दोस्तों अब एक हिसाब से अगर हम discuss करें तो मालो यहाँ पर बैंका प्रोदा का minimum balance charges है 250 रुपए यहाँ पर रुपए platinum का charges है 300 plus GST यानि कि total 354 तो कि आप minimum balance maintain करके रखो क्योंकि अगर आप minimum balance maintain नहीं करते हो तो ऐसे केसिस में आप लोगो debit card के उपर annual fees 3004 रुपए देना पड़ेगा जबकि यहाँ पर minimum balance charges आपको एक भी रुपए नहीं देना है वहीं पर अगर आप minimum balance maintain करते हो तो ऐसे केसिस में यहाँ पर debit card charges यह 3004 बिल्कुल free हो जाएगा यहाँ पर आपको कोई भी charges नहीं देना होगा तो इस बात को लेकर के आपके मन में कोई भी confusion या doubt नहीं होनी चाहिए इसके अलामा दोस्तों अगर हम bro savings accounts की बात करें तो bro savings accounts में no minimum balance requirement होता है यहाँ पर इस तरह का time conditions बैंक का पड़ोदा ने अपने website साइट में नहीं लिखा है इसके अलामा दोस्तों यहाँ पर अगर हम checkbook को डिसस करें तो यहाँ पर बी ओबी light savings accounts के ऊपर आप लोगो 30 page का checkbook per financial year बिल्कुल free में provide किया जाता है महीं पर bro savings accounts के ऊपर unlimited checkbook आपको provide किया जाता है बिल्कुल free में इसके अलामा दोस्तों अगर हम SMS alert charges को डिसस करें तो यहाँ पर बी ओबी light savings accounts के ऊपर आप लोगो को 15 रुपे plus GST per month charges देना होता है हाला कि यह पहले per quarter था लेकिन आप इसको increase करके 15 रुपे plus GST per month कर दिया है बैंक का बढ़ोताने और यही बैंक नहीं बलकि इंडिया में जितने भी बैंक है लगभग मैं तक जानता हूं Union Bank of India, HDFC Bank इन सभी बैंकों ने अपने SMS charges में काफी बड़ा बदलाव किया है हाली में 2-3 महीने हो गया है बदलाव किये हुए वही पर दोस्तों अगर आप bro savings accounts open करवाते हो तो यहाँ पर SMS alert बिल्कुल free होता है SMS के ओपर आपको एक भी रुपेs charges नहीं देना होता है बात करें दोस्तों अगर हम debit card की तो आप लोग को इन दोनों ही savings accounts पर रुपे platinum debit card provide किया जाता है जिसकी अगर हम annual fees की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को 300 रुपे plus GST यानि के 354 रुपे हर साल charges जोन देना होता है जो कि हर साल आपके account से automatically card लिया जाता है दोस्तो अगर हम बात करें limitations की तो आप इस debit card से 50,000 रुपे पढ़े निकाल सकते हैं और एक लाग रुपे तक आप online यानि की e-commerce transition कर सकते हैं तो दोस्तों यही था bank का browser का light savings accounts इसके अलावा bank का browser का bro savings accounts अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग comment करके बताए कि आप लोग को क्या लगता ह कि इन दोनों ही savings accounts में से कौन सा savings accounts सबसे ज़्यादा सांदार है दोस्तों अगर आप मेरी खुद की opinion मागोगे तो मैं यहाँ पर आप लोग को यह कहूंगा कि bank का browser savings accounts सबसे सांदार savings accounts है दोस्तों क्योंकि light savings accounts के ओपर कुछ limitations bank का browser ने लगा रखा है जैसे कि यहाँ पर आप लोग को SMS alert के ओपर charges देना होता है checkbook आप लोग को all limited नहीं दिया जाता है इसके अलामा दोस्तों यहाँ पर इन्होंने minimum balance charges पर भी time conditions लगाया है कि अगर आप minimum balance maintain करते हो तो ऐसे किसे में आप लोग को debit card के ओपर कोई भी charges नहीं देना होगा otherwise आपको debit card के ओपर charges देना होगा तो यहाँ पर कुल मिला करके देखें तो मेरी opinion यह रहेगी कि bank का brother का bro savings accounts काफी सांदार savings accounts है वैसा दोस्तों यह bank काफी अच्छा bank है लेकिन अगर आप अभी अपना savings accounts open करवाना चाहते हो तो अगर आपको जरूवत है internet banking की तो ही आप यहाँ पर अपना savings accounts open करवाओ अगर आप चाहते हो कि मैं internet banking use नहीं कर पाऊंगा, mobile banking के जरिए कोई भी transition करूँगा, तो मेरा recommendation यह रहेगा कि आप अभी bank का प्रौदा में कोई भी savings accounts मत open करवाओ, क्योंकि bank का प्रौदा का B.O.B. world application को लेकर के controversy अभी भी चल रहा है, तो हम कुछ कह नहीं सकते है कि कब तक B.O. इस अकाउंट्स ओपन करवाना चाहिए, दोस्तों ये वीडियो only education purpose बनाया गया है, इसी के साथ में वीडियो समाप्त करते हैं, वीडियो पसंद आया हो तो प्लिस वीडियो को एक like करिये, और अपने चैनल finance banking को subscribe करिये, मन में कुछ doubt हो, conclusion हो तो प्लिस comment करिये, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में